हलो बच्चों स्वागत है मैंने चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर प्रिजेश सो दोस्तो 60 सेकंड हम दो मार्ग के लिए ये रहा आपके सामने find the relation between x and y if points a b c are collinear मतलब collinear का meaning तो पहले आपको पता होगा ही collinear मतलब ही होता है कि तीनो points जो a b c दिये हुए है वो तीनो points क्या है they lie on same line all three points lie on same line ठीक है तब जाके हम collinear बोल सकते हैं अच्छा collinear में क्या होता है a b plus b c जो a b plus b c distance होता है वो आपका a c होता है ठीक है यह एक है इसका use करके आप distance formula लगा कि a b b c और a c तो डाल सकते हो लेकि प्राब्लम क्या होगा ना सारे के सारे root में आएंगे ठीक है ना a b b root में आएगा b c b root में आएगा a c b root में आएगा और इसको solve करना थोड़ा कठीन हो जाएगा ठीक है कि root irrational प्रस irrational वो थोड़ा से दिक्कत होता सको solve करने में तो वैसे तो नहीं करना है बट आपको area of triangle वाला method मालूम है मतलब अगर suppose मैं बोल रहा हूँ कि यार देखो यह triangle है a b c और जहां पे points a b c collinear है तो तो शौक हो जाओ तो बोले कि अरे वह triangle तो form भी नहीं करेगा क्यों क्योंकि अरे वह तो collinear है ना वह तो सीधी line है तो मैं बोलूंगा तो ठीक है ना area of triangle zero है तो बोले कि हाँ यार यार यह बात तो है area of triangle zero ऐसा बोल सकते हो तो उसका भी formula है तो यही method लगाना जाद है better है तीक है चलो इसी को देखते हैं इदर किस तरह से करना है तो यहाँ पर आपको क्या given है यह सब given data है और दूसरी चीज इसमें आप लिखोगे let a x,y इसको आप assume कर लो a x1,y1 उसके बाद b minus 5,7 को assume कर लो आप b x2,y2 यह हो गय फिर c जो है minus 4,5 इसको assume करोगे आप c x3,y समझा आपको फिर now area of triangle a,b,c is equal to half of x1 into y2 minus y3 plus x2 into y3 minus y1 plus x3 into y1 minus y2 अब यह formula अगर आपको याद नहीं रहता तो मैं बता दू कि पहले आपको ना यह याद रखना एक चक्कर याद रखना आपको जहां पर यह जो घूम रहा है इस तरह से clockwise direction इसको बोलते हैं x1 के साथ साथ y1,x2 के साथ y2 वाला और x3 के साथ y3 वाला और x3 के इसा ठीक है अब देखो x1 लेना है पहले पहले x1 लेना है बाद में x1 के बाद उसका अगला वला पॉइंट का y वाला लेना है उसके अगले दू पॉइंट का y वाला लेना है तो y2 minus y से देखना 1,2,3 यह pattern जो है जो आपका 1,2,3 यह pattern regularly follow कर रहे है 1,2,3 इस ठीक है उसके वर 2 से चालू हो रहा है तो 1,2,3 हो गया 2 से चालू हो रहा है तो 2,3,1 2,3,1 फिर 3 से चालू हो रहा है तो 3,1,2 3,1,2 समझा बस खली बाहर x रहेगा और अंदर दोनों जो है वो y वाले रहेंगे so I hope इतना आपको समझ में आगया होगा कि at least formula कैसे याद रखते है तीक है बट बट हम बोल सकते हैं area of triangle ABC equal to 0 क्यों because points are collinear तीक है so therefore 0 equal to half of half of x1 what is x1 value देखो x1 का value क्या है x1 का value आपका x है x into समझ में आगया है y2 minus y3 so this is 7 minus 5 7 minus 5 plus x2 क्या है x2 इस आपका minus 5 एक bracket और ले ले लेते हैं तो y3 minus y1 y3 minus y1 मतलब 5 minus y plus x3 x3 क्या है हमारा यह रहा minus 4 minus 4 y1 minus y2 y1 minus y2 y minus 7 y minus 7 चीक है यह होगे उसके बाद देखो यह 2 अगर इदर जाएगा तो 0 हो जाएगा 1 नीचे जाएगा 0 हो जाएगा minus 5 into 5 is negative 25 minus 5 into minus y is positive 5y minus 4 into y is minus 4y minus 4y और minus into minus plus 28 आया समझ में यह आगा है चलो अगले slide में देखते हैं so यह आपका equation आगया therefore 0 equal to 7x minus 5x is 2x और इसके बाद minus 25 plus 28 is positive 3 और यह जाएगा minus 4y plus 5y अच्छा इसको भी करना था ना तो यह जाएगा 0 equal to 2x plus 3 5y minus 4y is 4y is plus y so therefore आपका y आगया y आगया minus 2x minus 2x minus 3 आया समझ में आपका y in terms of x relationship आगया यही तो पूछा था आपको find the relation between x and y so i hope आपको समझ में आया होगा इस solution जो भी डाउट होगा में दे communicate करीगा मैं dry कुरूगा आपके डाउट स्वाल्व करने का मिलते हैं 63rd sum में अगरी वीडियो में 63rd sum आपको देखने मिलेगा so let's meet in the next video till then take care and do not forget to subscribe my channel thanks a lot for watching bye bye